कोर्ट रूम में 17 जनवरी को फायरिंग कर गैंगस्टर अजय जैतपुरा की हत्या करने मामले में नामजद आरोपी हरियाणा के पाँच हजार रुपए के इनामी बदमाश संदीप उर्फ कालू को गिरफ्तार कर लिया गया। कालू शातिर बदमाश मिंटू मोडासिया का साथी बताया जा रहा है। आरोपी को गिरफ्तार करने के लिए राजगढ़ थाना अधिकारी भगवान सहाय मीणा व हरियाणा पुलिस पिछले दो दिनों से भिवानी व आसपास के क्षेत्र में डेरा डाले हुए थी। एसपी राजेंद्र मीणा के अनुसार रविवार को सूचना मिली कि आरोपी सिंघानी लुहारू निवासी 24 वर्षीय संदीप उर्फ कालू सोमवार को अपने साथी प्रवीण व राजेश के घर कैर की ढाणी आ रहा है। इसके बाद पुलिस ने मुखबिर के बताए हुलिये के आधार पर संदीप उर्फ कालू को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी ने फायरिंग में शामिल होने की बात स्वीकार कर ली। मंगलवार को कोर्ट में पेश किया जाएगा। फायरिंग की वारदात के बाद सभी आरोपी हरियाणा चले गए और वहां से अलग अलग हो गए। संदीप उर्फ कालू एक दिन इधर उधर ढाणियों में छिपता रहा और दूसरे दिन वह बेंगलुरु चला गया था। वह इससे पूर्व भी बेंगलुरु में रहा है और वहां पर काम करता था। वह सोमवार को अपने साथी प्रवीण व राजेश के घर आ रहा था। ये था मामला। 17 जनवरी को यहाँ एक मजिस्ट्रेट कोर्ट रूम में फायरिंग कर पेशी भुगताने आने हार्डकोर अपराधी अजय जैतपुरा की हत्या कर दी गई थी। मामले।